nagpur जिले के सावनेर तालुका में बेलोरी, बाबुल खेड़ा, पाटन सावंगी, शिवरा की पहाड़ी पर स्थित सुंदर प्राचीन श्री संकट मोचक पंचमुखी हनुमान मंदिर, जहां nagpur शहर और अन्य जिलों से भक्त हर शनिवार और मंगलवार को आते हैं और हर शनिवार और मंगलवार को सुबह और शाम महाआरती की जाती है। इस बीच भक्तों की काफी भीड़ यहां देखने को मिलती है।
प्राचीन श्री संकट मोचक पंचमुखी हनुमान मंदिर भोसले काल से भी काफी पुराना है। इस संकट मोचक पंचमुखी हनुमान मंदिर का जीर्णोद्धार 2016 में किया गया था। यह प्राचीन काल का एक बहुत ही सुंदर मंदिर है। रामटेक मंदिर जो कभी श्री राम का मंदिर था, इस मंदिर क्षेत्र से दिखाई देता था। साथ ही अदासा शमी विघ्नेश गणेश मंदिर भी इस क्षेत्र से दिखाई देता है। यहाँ पहुँचने के लिए पाटन सावंगी से लगभग 3 किलोमीटर की दूरी पर है। संकट मोचन के नाम से प्रसिद्ध भगवान हनुमान जी सबसे लोकप्रिय अवतार रहे हैं। भगवान शिव के वरदान की वजह से उन्हें भगवान के रूप में पूजा जाता है। हनुमान जी ने कई राक्षसों का वध कर उनके आतंक से कई ग्रामवासियों को भय मुक्त किया। भगवान सूर्यदेव का अहंकार तोड़ने के लिए उन्होंने फल समझकर उनको अपने पेट में धारण कर लिया और भगवान शिव के आग्रह करने पर सूर्यदेव को मुक्त किया। उनको सभी देवी देवताओं से अनेक वरदान प्राप्त थे, जिससे वो जग कल्याण में भगवान राम की सहायता करने में सक्षम हो गए थे। इसलिए भक्त अपने दुख हरने के लिए संकट मोचक भगवान हनुमान जी को ही याद करते हैं। इसी तरह पाटन सावंगी में स्थित इस सुंदर प्राचीन श्री संकट मोचक पंचमुखी हनुमान मंदिर में शहर और अन्य जिलों से भक्त हर शनिवार और मंगलवार को आकर अपने प्रभु संकट मोचक भगवान श्री हनुमान जी के समक्ष अपने सारे दुख, पीड़ा व संकट रखकर हर गम भुलाते हुए भक्ति में लीन हो जाते हैं। nagpur से INBCN NEWS के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।